जिंदल परिवार की मुखिया एवं जिंदल समूह की चेयरपर्सन savitri jindal देश में तीसरे नंबर पर सबसे अमीर हैं। उनसे आगे अंबानी और अडानी हैं। साथ ही savitri jindal देश की सबसे अमीर महिला भी हैं। savitri jindal Haryana के हिसार की रहने वाली हैं और स्टील किंग स्वर्गीय ओपी जिंदल की पत्नी हैं। इनके बेटे नवीन जिंदल कुरुक्षेत्र से भाजपा सांसद है। वह खुद चार दिन पहले ही हिसार से विधायक बनी है। इसके बाद उन्होंने bjp को समर्थन दे दिया। हालांकि वह bjp से बागी होकर ही बतौर निर्दलीय चुनाव लड़ी। फोर्ब्स की रिपोर्ट इंडियाज हंड्रेड रिचेस्ट 2024 के मुताबिक टॉप हंड्रेड में 80% से ज्यादा अमीर भारतीय पहले से ज्यादा अमीर हो गए। पहले स्थान पर मुकेश अंबानी, दूसरे स्थान पर है गौतम अडानी, इसके बाद तीसरे नंबर पर है savitri jindal. देश के टॉप हंड्रेड अमीरों की संपत्ति इस साल पहली बार 90 लाख करोड़ रुपए से ऊपर निकल गई है। एक साल में इनकी संपत्ति 40% से अधिक बढ़कर तिरानवे लाख करोड़ रुपए हो गई। 2020 की तुलना में इन अमीरों की संपत्ति दोगुनी से ज्यादा हो गई। 2023 के मुकाबले इनकी संपत्ति में 26 लाख करोड़ रुपए की बढ़ोतरी हुई है। खास बात यह है कि इनकी संपत्ति बढ़ने में भारतीय शेयर बाजार का अहम योगदान है। फॉर्चून इंडिया ने सबसे अमीर लोगों की सूची जारी की थी। टॉप 10 में इकलौती महिला होने के साथ savitri jindal चौथे स्थान पर थी। अब एक महीने में वह चौथे से तीसरे पायदान पर आ गई हैं। बता दें कि हिसार के गांव नलवा में जन्मे ओपी जिंदल किसान परिवार से आते थे। छठी कक्षा तक पढ़े ओपी जिंदल अपने भाइयों की तरह ही बाहर जाकर कमाना चाहते थे। दूसरे विश्व युद्ध के अंतिम समय में असम अमेरिकी फौजियों का बड़ा गढ़ था, इसलिए युद्ध के बाद लोहे और इस्पात से बना बहुत सा माल वे यहीं छोड़कर गए थे। ओपी जिंदल को यहीं से व्यापार करने का आइडिया आया। साल उन्नीस सौ बावन में ओपी जिंदल ने कोलकाता के पास लिलुआ में पाइप बैंड और सॉकेट बनाने की फैक्ट्री लगाई। उन्होंने इस फैक्ट्री का नाम जिंदल इंडिया लिमिटेड रखा। यहीं से उनके सफर की शुरुआत हुई। ओपी जिंदल असम के बाजारों से नीलामी में पुरानी पाइपें खरीदते थे और उन्हें कोलकाता में बेचते थे। टाटा और कलिंग के बाद भारत में तीसरी इस किस्म की फैक्ट्री थी। इसके बाद 1960 में ओपी जिंदल अपने पैतृक जिले हिसार में वापस आ गए। ओपी जिंदल ने हिसार आकर सबसे पहले बाल्टी बनाने की फैक्ट्री लगाई। इससे आमदनी शुरू हुई तो उन्नीस सौ बासठ में जिंदल इंडिया लिमिटेड की हिसार में भी फैक्ट्री खोल दी। इसके बाद उन्नीस सौ उनहत्तर में जिंदल स्ट्रिप्स लिमिटेड के नाम से फैक्ट्री खोली। आज इसका नाम स्टेनलेस है। अब जिंदल ग्रुप का देश विदेश में इस्पात, बिजली, सीमेंट और बुनियादी ढांचे में निवेश है। साल 2005 में हेलीकॉप्टर क्रैश में ओपी जिंदल की मौत के बाद जिंदल समूह की कंपनियों को चार बेटों में बांटा गया। उनमें से एक बिजनेस टाइकून सज्जन जिंदल हैं, जो जेएसडब्ल्यू स्टील चलाते हैं। N1 live की खास खबर।